नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है राजनीति के सिरमौर चैनल में। आपने अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें, ताकि आपको हर नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। दोस्तों, ये खबर आज मैं लेकर आया हूँ उन बेरोज़गार युवाओं के लिए जो 18 वर्ष से उम्र से ज़्यादा है, उनके लिए भी बहुत बड़ी खबर है, उनके लिए रात भरी सांस है। तो सुनिए अभी अभी राज्य सरकार ने एक बड़ी घोषणा की कि जो भी निजी विद्यालय में लगे हुए हैं, उनके लिए सरकारी जॉब की व्यवस्था करवाएँगे। निजी विद्यालय यानी जो प्राइवेट में पढ़ाते हैं और घर आकर भी पढ़ते हैं, उनके लिए ये बहुत बड़ी घोषणा की है राज्य सरकार यानी अशोक गहलोत जी ने। ये घोषणा रात्रि के 12 बजे तक की थी और हम आपको आज बताने जा रहे हैं। और ये लेटेस्ट न्यूज़ हमने सबसे पहले पाई थी। और दूसरी घोषणा की थी जो मतलब हर परिवार में एक एक व्यक्ति को, हर परिवार में एक व्यक्ति को नौकरी ज़रूर मिलेगी। परिवार में एक व्यक्ति को, यानी एक परिवार में पाँच सदस्य हैं, उनमें से एक को नौकरी ज़रूर मिलेगी। और उनके माता पिता है जो किसान है, होने चाहिए और वो गरीब परिवार से होना चाहिए। उनके लिए ये सरकार ने बहुत बड़ी सांस भरी घोषणा की थी। ये शाम को बारह बजे की थी। सरकार ने ये घोषणा करते हुए कहा कि पिछली सरकार ने कुछ भी काम नहीं किया है और ज़्यादा बेरोज़गार युवा हुए। और अशोक गहलोत जी ने कहा कि अगर पिछली सरकार ने कुछ काम नहीं किया है और हम उसको सुधार में लाने जा रहे हैं, पिछली सरकार ने काफ़ी अच्छा अपना वक्त निकाला और काफ़ी उनका अच्छा कार्य रहा, लेकिन फिर भी अशोक गहलोत का ये कहना था कि पिछली सरकार ने कुछ भी कार्य नहीं किया और हम इसको अभी सुधार में लाने जाएँगे। पिछली सरकार ने काम बहुत किया है, लेकिन पिछली सरकार के अंदर विपक्ष मज़बूत नहीं था। लेकिन इस सरकार के बीच में विपक्ष बहुत मज़बूत है और ये काम करवा के रहेंगे, युवाओं के लिए, किसानों के लिए काम करवा के रहेंगे, नहीं तो ये काम नहीं कर सकते हैं। और अशोक गहलोत ने कहा कि हम सभी युवाओं को अच्छा रोज़गार देंगे, पाँच सालों के अंदर अच्छा विकास करेंगे, किसानों का अच्छा फ़ायदा करेंगे। चलिए दोस्तों, हमारा वीडियो यहीं एंड करते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एवं वीडियो को शेयर कर दें ताकि आपको हर नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। धन्यवाद।